Hello everyone, welcome back to home tutor. आज के वीडियो में हम अध्ययन करने वाले हैं कक्षा आठ के Sanskrit विषय के पंचमः पाठः का। पाठ का नाम है कंटकेन एव कंटकम, यानी कि कांटे से ही कांटा निकलता है। ये जो पाठ है, इसकी जो कहानी है, ये कहाँ से ली गई है? ये है मध्य प्रदेश के डिंडोरी जिले में प्रधानों के बीच प्रचलित एक लोक कथा है। पंचतंत्र की शैली में इसको रचा गया है और इस पाठ में हमें बताया गया है कि जब भी हम पे कोई संकट पड़े तो किस तरीके से अपने दिमाग का प्रयोग करके, अपनी चतुराई का प्रयोग करके हम उस संकट से बाहर निकल सकते हैं। तो चलिए इस पाठ का अध्ययन करते हैं। बहुत ही अच्छी सी कहानी है, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा और अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगे तो इसे लाइक और शेयर भी जरूर कर दीजिएगा। आसीत कश्चित चंचलो नाम व्याधः। आसीत यानी कि था, कश्चित यानी कि कोई, चंचलो यानी कि चंचल, नाम व्याधः, व्याधः का अर्थ होता है शिकारी, चंचल नाम का कोई शिकारी था। पक्ष मृगा आदि नाम ग्रहणेन सह जीविकाम निर्वहति स्म।
सुयाम।
पक्ष मृगादीनाम यानी कि पशु पक्षियों आदि के, ग्रहणेन का अर्थ होता है ग्रहण करने से, सह यानी कि वह, यानी कि अपनी, जीविकाम यानी कि जीविका को, निर्वाहयति यानी कि निर्वाह करना, स्म यानी कि था।
सुयाम।
पशु पक्षी आदि को ग्रहण करने से वह अपनी जीविका का निर्वाह करता था, यानी कि वह क्या करता था, पशु पक्षियों को पकड़कर उससे अपनी जीविका चलाता था। एकदा सह वने जालम विस्तीर्य गृहम आगतवान। एकदा यानी कि एक बार, सह यानी कि वह, वने यानी कि वन में या जंगल में, जालम यानी कि जाल, विस्तीर्य यानी कि बिछाकर, गृहम यानी कि घर, आगतवान यानी कि आ गया। एक बार वह जंगल में जाल बिछाकर घर आ गया। अन्यस्मिन् दिवसे प्रातः काले यदा चंचलः वनं गतवान् तदा सः दृष्टवान् यत् तेन विस्तारिते जाले दौर्भाग्याद् एकः व्याघ्रः बद्धः आसीत्। अन्यस्मिन् यानी कि दूसरे, दिवसे यानी कि दिन में, प्रातः काले यानी कि सुबह के समय में, यदा यानी कि जब, चंचलः यानी कि चंचल, वनम यानी कि जंगल को, गतवान यानी कि गया, तदा यानी कि तब, सह यानी कि वह, दृष्टवान यानी कि देखा, यत यानी कि की, तेन यानी कि उसके, विस्तारिते यानी कि बिछाए हुए, जाले यानी कि जाल में, दौर्भाग्याद यानी कि दुर्भाग्य से, एकः यानी कि एक, व्याघ्रः यानी कि बाघ, बद्धः यानी कि फंस गया, आसीत यानी कि था। दूसरे दिन जब सुबह के समय चंचल वन में गया तब उसने देखा कि उसके बिछाए जाल में दुर्भाग्य से एक बाघ फंस गया था। सो अचिंतयत व्याघ्रः माम खादिष्यति अतएव पलायनम करणीयम। सो अचिंतयत यानी कि उसने सोचा, व्याघ्रः यानी कि बाघ, माम यानी कि मुझे, खादिष्यति यानी कि खाएगा, अतएव यानी कि इसलिए, पलायनम यानी कि भाग जाना, करणीयम यानी कि चाहिए। उसने सोचा कि बाघ मुझे खा जाएगा इसलिए भाग जाना चाहिए। व्याघ्रः निवेद्यत, व्याघ्रः यानी कि बाघ, निवेद्यत यानी कि निवेदन करता है। भो मानवः कल्याणम भवतु ते, भो मानवः अर्थात हे मनुष्य, कल्याणम भवतु ते यानी कि तुम्हारा कल्याण हो। बाघ ने निवेदन किया कि हे मनुष्य तुम्हारा कल्याण हो। यदि त्वं माम मोचयिष्यसि तर्हि अहं त्वां न हनिष्यामि। यदि त्वं यानी कि तुम, माम यानी कि मुझे, मोचयिष्यसि का अर्थ होता है छोड़ देते हो या मुक्त कर देते हो, तरही यानी कि तब, अहम यानी कि मैं, त्वाम यानी कि तुम्हें, न यानी कि नहीं, हनिष्यामि यानी कि कोई हानि पहुंचाऊंगा। यदि तुम मुझे छोड़ दोगे तो मैं तुम्हें कोई भी हानि नहीं पहुंचाऊंगा। तदा सह व्याधः व्याघ्रम जालात् बहिः निस्सारयत्। तदा यानी कि तब, सह यानी कि वह, व्याधः यानी कि शिकारी, व्याघ्रम यानी कि बाघ को, जालात यानी कि जाल से, बही यानी कि बाहर, निस्सारयत यानी कि निकाल देता है। तब वह शिकारी बाघ को जाल से बाहर निकाल देता है। व्याघ्रः क्लान्तः आसीत। व्याघ्रः यानी कि बाघ, क्लान्तः यानी कि थका हुआ, आसीत यानी कि था, बाघ थका हुआ था। सो अवदत यानी कि उसने कहा, भो मानव पिपासुः अहम, हे मनुष्य, पिपासु अहम यानी कि मैं प्यासा हूँ। नद्याः जलम आनीय मम पिपासाम शमय। नद्याः यानी कि नदी से, जलमानीय यानी कि जल लाकर, मम यानी कि मेरी, पिपाशाम यानी कि प्यास, शमय यानी कि बुझाओ, नदी से जल लाकर मेरी प्यास बुझाओ। व्याघ्रः जलम पीत्वा पुनः, व्याघ्र यानी कि बाघ, जलम यानी कि जल, पीत्वा यानी कि पी करके, पुनः यानी कि दोबारा, व्याधम यानी कि शिकारी, अवदत यानी कि बोला, तो बाघ जल पीकर शिकारी से बोला। शमय में पिपासा, शमय यानी कि बुझ गई, मैं यानी कि मेरी, पिपाशा यानी कि प्यास, मेरी प्यास बुझ गई। सांप्रतम बुभुक्षितो अस्मि, सांप्रतम यानी कि अब, बुभुक्षितो अस्मि यानी कि मैं भूखा हूँ, अब मैं भूखा हूँ। इदानीम अहम त्वाम खादिष्यामि, इदानीम यानी कि इस समय, अहम यानी कि मैं, त्वाम यानी कि तुम्हें, खादिष्यामि यानी कि खाऊंगा, अब मैं तुम्हें खाऊंगा। चंचलः उक्तवान, चंचल बोला। अहम त्वत् कृते धर्मम आचरितवान, अहम यानी कि मैंने, त्वत् कृते यानी कि तुम्हारे प्रति, धर्मम यानी कि धर्म का, आचरितवान यानी कि आचरण किया, कि मैंने तुम्हारे प्रति धर्म का आचरण किया अर्थात तुम्हें बचाया। त्वया मिथ्या भणितम, त्वया यानी कि तुमने, मिथ्या यानी कि झूठ, भणितम यानी कि बोला, तुमने झूठ बोला। त्वम माम खादितुम इच्छसि, त्वम यानी कि तुम, माम यानी कि मुझे, खादितुम यानी कि खाना, इच्छसि यानी कि चाहते हो, तुम मुझे खाना चाहते हो। व्याघ्रः अवदत्, बाघ बोला, अरे मूर्ख, क्षुधार्ताय किमपि अकार्यम न भवति, क्षुधार्ताय यानी कि भूखे व्यक्ति के लिए, किमपि यानी कि कुछ भी, अकार्यम यानी कि नहीं करने योग्य कार्य, न भवति यानी कि नहीं होता। बाघ बोला, अरे मूर्ख, भूखे व्यक्ति के लिए कुछ भी नहीं करने योग्य कार्य नहीं होता, अर्थात भूखा व्यक्ति कुछ भी कर सकता है। सर्वः स्वार्थ समीहते, सर्वः यानी कि सभी, स्वार्थ यानी कि अपना भला, समीहते यानी कि चाहते हैं, सभी अपना भला चाहते हैं।
चंचलः नदी जलम अपृच्छत। चंचलः यानी कि चंचल, नदी जलम यानी कि नदी के जल से, अपृच्छत यानी कि पूछा, चंचल नदी के जल से पूछा। नदी जलम अवदत, नदी के जल ने कहा। एवमेव भवति, एवमेव अर्थात ऐसा ही, भवति यानी कि होता है, ऐसा ही होता है। जनाः मयि स्नानं कुर्वन्ति, वस्त्राणि प्रक्षालयन्ति तथा च मलमूत्रादिकं विसृज्य निवर्तन्ते, वस्तुतः सर्वः स्वार्थ समीहते। जनाः यानी कि लोग, मयि यानी कि मुझ में, स्नानम यानी कि स्नान, कुर्वन्ति यानी कि करते हैं, वस्त्राणि यानी कि कपड़ों को, प्रक्षालयन्ति यानी कि धोते हैं, तथा च और, मलमूत्रादिकम मलमूत्र आदि को, विसृज्य यानी कि त्याग कर, निवर्तन्ते यानी कि लौट जाते हैं, वस्तुतः यानी कि वास्तव में, सर्वः यानी कि सभी, स्वार्थ यानी कि अपना भला, समीहते यानी कि चाहते हैं। लोग मुझ में स्नान करते हैं, कपड़ों को धोते हैं और मलमूत्र आदि त्याग कर लौट जाते हैं। वास्तव में सभी अपना भला चाहते हैं। चंचलः वृक्षम उपगम्य अपृच्छत। चंचलः यानी कि चंचल, वृक्षम यानी कि वृक्ष के, उपगम्य यानी कि जाकर, अपृच्छत यानी कि पूछा, चंचल वृक्ष के पास जाकर पूछा। वृक्षः अवदत्, वृक्ष ने कहा, मानवाः अस्माकं छायायां विरमन्ति। मानवाः यानी कि लोग, अस्माकं यानी कि हमारे, छायायाम यानी कि छाया में, विरमन्ति यानी कि विश्राम करते हैं। वृक्ष ने कहा कि लोग हमारी छाया में विश्राम करते हैं। अस्माकं फलानि खादन्ति, हमारे फल को खाते हैं। पुनः कुठारैः प्रहृत्य अस्मभ्यं सर्वदा कष्टं ददाति। पुनः यानी कि उसके बाद, कुठारैः यानी कि कुल्हाड़ी से, प्रहृत्य यानी कि प्रहार करके, अस्मभ्यं यानी कि हमें, सर्वदा यानी कि हमेशा, कष्टम यानी कि कष्ट, ददाति यानी कि देते हैं। इसके बाद कुल्हाड़ी से प्रहार करके हमें हमेशा कष्ट देते हैं। यत्र कुत्रापि क्षेदनं कुर्वन्ति। यत्र कुत्रापि यानी कि जहाँ तहाँ भी, क्षेदनम यानी कि कटाई, कुर्वन्ति यानी कि करते हैं, जहाँ तहाँ कटाई भी करते हैं। सर्वम स्वार्थ समीहते, सभी अपना भला चाहते हैं। समीपे एका लोमशिका बद्री गुल्मानाम पृष्ठे निलीना एताम वार्ताम श्रीणोति स्म। समीपे यानी कि पास ही, एका यानी कि एक, लोमशिका यानी कि लोमड़ी, बदरी गुल्मा नाम यानी कि बेर की झाड़ियाँ, पृष्ठे यानी कि पीछे, नीलिना यानी कि छुपी हुई, एताम यानी कि इस, वार्ताम यानी कि बात को, शृणोति यानी कि सुन रही, इसमें यानी कि थी। पास ही एक लोमड़ी बेर की झाड़ियों के पीछे छुपकर इस बात को सुन रही थी। सा सहसा चंचलम उपसृत्य कथयति। सा यानी कि वह, सहसा यानी कि अचानक, चंचलम उपसृत्य यानी कि चंचल के पास जाकर, कथयति यानी कि बोली। अचानक वह चंचल के पास जाकर बोली। का वार्ता यानी कि क्या बात है, माम यानी कि मुझे, अपि यानी कि भी, विज्ञापय यानी कि बताइए, क्या बात है मुझे भी बताइए। सह अवदत, सह यानी कि वह, अवदत यानी कि बोला, वह बोला। अह मातृस्वसः, अह यानी कि अरे, मातृस्वसः यानी कि मौसी, अरे मौसी, अवसरे त्वम समागतवती, अवसरे यानी कि मौके पर, त्वम यानी कि तुम, समागतवती यानी कि आ गई। अरे मौसी तुम सही समय पर आ गई। मया अस्य व्याघ्रस्य प्राणाः रक्षिताः परम एषः माम एव खादितुम इच्छति। मया यानी कि मेरे द्वारा, अस्य यानी कि इस, व्याघ्रस्य यानी कि बाघ के, प्राणाः रक्षिता यानी कि प्राणों की रक्षा की गई, परम यानी कि लेकिन, एषः यानी कि यह, मामेव यानी कि मुझे ही, खादितुम इच्छति यानी कि खाना चाहता है। मेरे द्वारा इस बाघ के प्राणों की रक्षा की गई या मैंने इस बाघ के प्राणों की रक्षा की, लेकिन यह मुझे ही खाना चाहता है। तदंतरम सह लोमशिकाये निखिलाम कथाम निवेदयत। तदंतरम यानी कि इसके बाद, सह यानी कि वह, लोमिशकाये यानी कि लोमड़ी को, निखिलाम यानी कि पूरी, कथाम यानी कि कहानी, निवेदयत यानी कि सुनाई। इसके बाद उसने लोमड़ी को पूरी कहानी सुनाई। लोमशिका चंचलम अकथयत, लोमड़ी ने चंचल से कहा। बाढ़म यानी कि ठीक है, त्वम यानी कि तुम, जालम यानी जाल को, प्रसार्य यानी कि फैलाओ, ठीक है तुम जाल को फैलाओ। पुनः सा व्याघ्रम, पुनः यानी कि दोबारा, सा यानी कि वह, व्याघ्रम यानी कि बाघ को, अवदत दोबारा वह बाघ से बोली। केन यानी कि किस प्रकारेण यानी कि प्रकार से, त्वम यानी कि तुम, एतस्मिन यानी कि इस जाले यानी कि जाल में, बद्धा यानी कि फंसे, इत यानी कि ऐसा, अहम यानी कि मैं, प्रत्यक्षम यानी कि प्रत्यक्ष, द्रष्टुमिच्छामि यानी कि देखना चाहती हूँ। तुम इस जाल में किस प्रकार से फंसे थे यह मैं प्रत्यक्ष देखना चाहती हूँ। व्याघ्रः यानी कि बाघ, तद यानी कि वह, वृतांतम यानी कि घटना, प्रदर्शयतुम यानी कि दिखाने के लिए, तस्मिन यानी कि उस जाले यानी कि जाल में, प्रविशत यानी कि प्रवेश किया। बाघ उस घटना को दिखाने के लिए उस जाल में प्रवेश किया। लोमशिका पुनः अकथयत, लोमड़ी ने पुनः कहा। संप्रति यानी कि अब, पुनः पुनः यानी कि बार बार, कूर्दनम यानी कि कूद, कृत्वा यानी कि करके, दर्शय यानी कि दिखाओ, अब बार बार कूद कर दिखाओ। सह तथैव समाचरत, सह यानी कि वह, तथैव यानी कि वैसा ही, समाचरत यानी कि करता है, वह ऐसा ही करता है। जब अनारतम यानी कि लगातार, कूर्दनेन यानी कि कूदने से, सह यानी कि वह, श्रांता यानी कि थक, अभवत यानी कि गया, लगातार कूदने से या लगातार उछल कूद करने से वह थक गया। जाले यानी कि जाल में, बद्धा यानी कि बंध कर या फंसकर, सह यानी कि वह, व्याघ्र यानी कि बाघ, क्लांतः सन यानी कि थका हुआ, निसहायो यानी कि बेसहारा, भूत्वा यानी कि होकर, तत्र यानी कि वहां, अपतत यानी कि गिरकर, प्राण भिक्षामिव च अयाचत, प्राण भिक्षामिव यानी कि प्राणों की भिक्षा, च यानी कि और, अयाचत यानी कि मांगने लगा। जाल में फंसा हुआ वह बाघ थक कर बेसहारा होकर वहां गिर पड़ा और प्राणों की भिक्षा मांगने लगा। लोमशिका व्याघ्रम अवदत, लोमड़ी ने बाघ से कहा। सत्यम यानी कि सत्य, त्वया यानी कि तुम्हारे द्वारा, भणितम यानी कि कहा गया, सर्वः स्वार्थम समीहते, सभी अपना भला चाहते हैं। लोमड़ी ने बाघ से कहा कि तुमने सच कहा था कि सभी अपना भला चाहते हैं। और इस प्रकार से क्या हुआ कि शिकारी की जान बच गई। तो यहाँ पर आपने देखा कि लोमड़ी ने कैसे सूझबूझ लगाई और बाघ को वापस से जाल में फंसा दिया। होपफुल कि ये पाठ आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर पाठ से संबंधित कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। इसके अभ्यास को हम करेंगे अगले वीडियो में।